अयोध्या झांकी है, काशी मथुरा बाकी है। तीस हजार के बदले में तीन मांग रहे हैं यार, लेकिन उसके लिए हमको संविधान का सहारा लेना पड़ रहा है। यह है गंगा जमुना इस देश का। एक औरंगजेब ने किया था और दूसरा मुलायम सिंह ने किया था। मुझे याद है कि हम भगवा गमछा नहीं पहन सकते थे, हम चुरकी नहीं रख सकते थे, तिलक नहीं लगा सकते थे। अगर सड़क पर निकलते थे मुलायम सिंह के ज़माने में तो पीठ पे लाठियां बरसती थी। उत्तर प्रदेश के हर स्कूल को जेल बना दिया गया था, ये हमने देखा है। तरह से तुम्हारा मक्का मदीना है, उसी तरह से हमारा अयोध्या है, उसी तरह से हमारा काशी है, उसी तरह से हमारा मथुरा है। तो आपकी जिम्मेदारी क्या है, यह देश को बताना पड़ेगा आप लोगों को, और नहीं बताएंगे तो इसका जवाब हम लेंगे, कानून से ही लेंगे, कोर्ट से लेंगे, जैसे भी होगा हम लेंगे, और तीन के बदले में तीस हजार लेंगे, और दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं पाएगी।
नमस्कार, मैं मुकेश अंबालान और एक बार फिर varanasi का gyanvapi मस्जिद मामला गर्मा गया है, क्योंकि आज कोर्ट का फैसला आया है कि मामला सुनने योग्य है। इसके बाद गली गली में बम बम भोले के जयकारे गूंज रहे हैं। आज इसी खास मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सुधीर पांडे जी। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज एक बार फिर काशी की गलियों में बम बम बोल रहा है, काशी गूंज रहा है।
सिर्फ काशी में नहीं बोल रहा है, ऐसा मत कहिए, आज पूरी दुनिया में बोल रहा है। जहां भी एक सनातनी है, अगर अमेरिका में बैठा है, दुनिया के किसी कोने में बैठा है, तो उस वो बोल रहा है बम बम काशी। सिर्फ काशी मत कहिए, इसलिए कि इस देश की आत्मा काशी है और इस देश की विरासत पूरी दुनिया में फैला हुआ है। कहीं चले जाइए, वो हर जगह आज जहाँ भी सनातनी है वहाँ बम बम विश्वनाथ। आज नंदी नंदी जिधर चेहरा करके ना उसका एक पायदान चढ़े हैं हम। नंदी की प्रतीक्षा के प्रतीक्षा हजारों साल की है, वह प्रतीक्षा की एक सीढ़ी प्राप्त किया है। और धन्यवाद है उस जज को जिसने बिल्कुल संवैधानिक, हम बताइए कितना यह देश का दुर्भाग्य है यार। हम तो हम तो तीन मांगे थे ना, अयोध्या, मथुरा और काशी। जिस दिन विवादी ढांचा में था वहां वहां यही नारे लग रहे थे, अयोध्या झांकी है, काशी मथुरा बाकी है। तो हम तीन मांगे थे, तीस हजार है, गिन के बता रहा हूं। आज एक वकील ने सत्ताईस मस्जिदों को घेरा में लिया है कि वहां भेजो पुलिस को और सुरक्षा में ले लीजिए, और संवैधानिक तरीका से, कोई विवाद नहीं, कोई झगड़ा नहीं, जो लोकतंत्र, संविधान, इस देश की व्यवस्था जो कह रही है उस तरीके से भेजिए, मीडिया को भेजिए, खोज कराइए कि हमारी बात गलत है कि नहीं। हम नहीं कहते बना कब, ये हमारे शास्त्र कहते हैं, टूटा कब, ये वो भी कहते हैं। औरंगजेब का किताब बाबरनामा कहता है, अकबरनामा कहता है, यह सारे उनको समय के विद्वान वह गर्व से कहते हैं कि हमने इतने मंदिर तोड़े, इतने जनेऊ हमने जलाए, इतने चुटिया काटे, इतने सर काटे। उसके एविडेंस किताबों में है।
तब हम कह रहे हैं उसके लिए भी हमको उसके बदले में तीस हजार के बदले में तीन मांग रहे हैं यार, लेकिन उसके लिए हमको संविधान का सहारा लेना पड़ रहा है। यह है गंगा जमुना इस देश का, यही भाईचारा है, इसी को इसी को कहते हैं, यही तुम्हारा भाईचारा है कि तीस हजार पे तीन मांगे। और वो भी वही कह रहा हूं कि सिर्फ सात हमारे मोक्षदायी जगह हैं, अयोध्या, मथुरा, माया, काशी, कांची, अवंतिका, पुरी, द्वारावती चैव सप्तैता मोक्षदायिका। इन सातों में है मस्जिद और विवादित है, लेकिन उन सातों को भी छोड़ के तीस हजार को भी छोड़ के तीन मांग रहे हैं, फिर भी उसके लिए हमको कोर्ट जाना पड़ रहा है। यह हमारा गंगा जमुना है, यह देश को समझना चाहिए। यह एक सौ दस करोड़ सनातनियों का देश है और हमको कोर्ट में जाना पड़ता है तीस हजार के बदले में तीन। आज उसके लिए अगर हम हमारा हमको कुछ मिला उसके लिए भी अब अब यह मेंटेनेबल है। सिर्फ यह आदेश आया है कि यह मुकदमा सुनने योग्य है, इस पे वर्शिप एक्ट नहीं लगेगा। ठीक, हमको अरे यार आज से पूजा हो रही है। श्री श्री मुलायम सिंह के सरकार से पहले वहां श्रृंगार गौरी में जो पांच हमारी बहनें गई हैं पूजा, वो उसके पहले पूजा करते थे हम। वो अच्छा एक बात बताइए, मथुरा चले जाइए, इतने बड़े बच्चे को लेके चीख चीख के बता देगा कि हाँ ये ये कभी मंदिर था। आप विश्वनाथ चले जाइए, जिन जिसमें त्रिशूल, ओम के निशान, सारे पहचान, और वो शिवलिंग नहीं है। आंख मूंद के किसी बच्चे से जो कभी दरबार में गया हो भोलेनाथ के, आंख मूंद के इतने बड़े बच्चे को भी कह देंगे तो वह कह देगा कि यह शिवलिंग है। लेकिन वहां होता क्या था, उस शिवलिंग के ऊपर होता क्या था, गंगा जमुना वाले लोग क्या कर रहे थे, वजू। वजू जानते हैं ना, थूकना, खखारना, हाथ धोना। अब क्या कहूं, रोंगटे तो खड़े हो गए। हम हम कह सकते हैं क्या इस किस देश में रहते हैं हम? इस देश के प्रथम नागरिक हैं कि दोयम दर्जे के नागरिक हैं? कौन है हम? पूछता है भारत। अगर इस पर भी आपका खून नहीं खोलता है और नहीं जागता है तो धिक्कार है तुम पे। इस पर तो पूरा देश को जग जाना चाहिए और आज आज सबसे बना, उस तरह से दिखाना चाहिए कि हाँ हम सनातनी हैं। आत्मा मर गई है शायद इस देश की। मुझे तब गुस्सा आता है, नहीं तो यह यह बहुत पहले देखिए गंगा जमुना असली होता कि यह बैठ के कि भाई तुम तीस हजार की बात मत करो, तीन की बात करो, यह नहीं तो पाँच सौ साल राम मंदिर बनाने के लिए नहीं लगता भाई साहब, पाँच सौ साल की लड़ाई है। मुलायम सिंह ने सरजू को लाल कर दिया था, एक औरंगजेब ने किया था और दूसरा मुलायम सिंह ने किया था। मुझे याद है कि हम भगवा गमछा नहीं पहन सकते थे, हम चुरकी नहीं रख सकते थे, तिलक नहीं लगा सकते थे। अगर सड़क पर निकलते थे मुलायम सिंह के ज़माने में तो पीठ पे लाठियां बरसती थी। उत्तर प्रदेश के हर स्कूल को जेल बना दिया गया था, ये हमने देखा है इसी देश में रह के। और टोपी पहने जाते थे।
सड़कों पर नमाज पढ़े जाते थे घेर घेर के। आज भी, आज भी रोज जब जो विवादें उठ रही हैं, ये होता था, ये यह देश था, तब गंगा जमुना चल रहा था। लेकिन कोई आगे नहीं आता है। कोई इतने बड़े बड़े मौलाना, इतने बड़े बड़े, चाहे बरेलवी हों, चाहे वो नदवा के हों, वो देवबंदी हों, कोई आके यह नहीं कहता है कि भैया आइए बैठ के बात कर लेते हैं, दो तीन की बात है। अगर सही में, अगर भाई हम मक्का मदीना नहीं कहने जा रहे हैं, हम अपने टैक्स से पैसा से आपको भेजते हैं ना, ये हमारी ताकत है, ये है हमारा हमारा हमारे हमारा सनातन, ये है हमारा सेकुलरिज्म कि अपने पैसे से टैक्स में देश के कोने कोने में हज हाउस बना हुआ है। किसी हज हाउस पर कभी आवाज़ उठाते हैं? कभी भारत की किसी सनातनी ने, किसी हिंदू ने कभी किसी हज हाउस पे कभी आवाज़ नहीं उठाया। और अपने टैक्स से खुशहाल से हमारे मुस्लिम भाई है, गंगा जमुना चल रहा है, जाओ तुम मक्का मदीना। उसी तरह से जिस तरह से तुम्हारा मक्का मदीना है, उसी तरह से हमारा अयोध्या है, उसी तरह से हमारा काशी है, उसी तरह से हमारा मथुरा है। लेकिन आपकी जिम्मेदारी क्या बनती है, पूछता है भारत। अगर गंगा जमुना और प्रेम की बात करते हैं तो आपकी जिम्मेदारी क्या है? यह देश को बताना पड़ेगा आप लोगों को, और नहीं बताएंगे तो इसका जवाब हम लेंगे, कानून से ही लेंगे, कोर्ट से लेंगे, जैसे भी होगा हम लेंगे, और तीन के बदले में तीस हजार लेंगे, और दुनिया की कोई ताकत रोक नहीं पाएगी, बता दे रहे हैं। और जो बार बार डराने का प्रयास कर रहे हो, डरेगा नहीं। हाँ, हम देर से बर्दाश्त करेंगे, बहुत बर्दाश्त करेंगे, लेकिन जब आप ले जाके दीवार पे टिका दोगे तो प्रत्युत्तर मिलेगा। इसलिए कि आत्मरक्षार्थ हमको मजबूरी है, लेकिन हम आवाज़ उठाएंगे और संविधान ने हमको अधिकार दिया है, उसका अनुपालन करेंगे। अगर उस संवैधानिक तरीके से इस देश को सही ढंग से चलाना है, साथ रहना है, गंगा जमुना चलाना है, तो आप लोगों को आगे आना पड़ेगा और इस पे बैठ के चर्चा करना पड़ेगा, नहीं तो यह लगातार होता रहेगा। हम अब अब नहीं, अब और नहीं, बहुत हो चुका, गंगा में बहुत पानी बह चुका, जमुना में बहुत गान पानी बह चुका, अब और बर्दाश्त नहीं होगा। आज बनारस की एक छोटी सी जीत हौसला अफजाई किया है और सत्य के तरफ हम बढ़े। वो हाई कोर्ट जा रहे हैं, हाई कोर्ट से भी लात खाएंगे, इसलिए कि कानून हम भी पढ़ रहे हैं, आपके किताब भी पढ़ रहे हैं कि आप क्या सोचने सोच रहे हैं और क्या करने वाले हैं। यह मत समझिए इस देश के जो मौलाना लोग जो गंगा जमुना के नाम पे जो चरस बांटते हैं ना, उस चरस का कहाँ से वो जो जो आप लोग निकालते हैं तहजीब, वो आपके किताबों को पढ़ के हम रोज पढ़ रहे हैं और रोज इन चैनलों पे चर्चा कर रहे हैं और उसको खोद के निकाल देंगे कि आपकी नीयत क्या है, आपकी सोच क्या है। अपने आप को बदलिए।